Hello friends, welcome to my channel. आज हम हिंदी के क्वेश्चन देखेंगे। सीटेट में अच्छे नंबर स्कोर करने के लिए हमें सभी विषयों पर ध्यान देना होगा। कम से कम एक सब्जेक्ट में 25 नंबर सही करना होगा, तभी अच्छे नंबर बन पाएंगे। तो चलिए हिंदी के क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, जो पेपर वन और पेपर टू के लिए हैं। प्राथमिक स्तर के बच्चों के भाषा विकास की दृष्टि से सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। बाल साहित्य, पाठ्य पुस्तक, पत्रिका, समाचार पत्र। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, बाल साहित्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, पढ़ने की प्रक्रिया में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। गति, अक्षर ज्ञान, प्रवाह, अर्थ। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, अर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन, पढ़ने में बाधा नहीं है। सारे नियम पहले ही बता डालना, उच्चारण पर ही जोर देते रहना, सटीकता पर ही जोर देना, लिखी हुई चीज का अर्थ निकालना। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, लिखी हुई चीज का अर्थ निकालना बाधा नहीं होता है, ये पॉजिटिव पॉइंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाषा सीखने सिखाने के संदर्भ में गृह कार्य का उद्देश्य होता है। अभिभावकों को प्रसन्न करना, बच्चों को कार्य में व्यस्त रखना, कॉपियां भरवाना, सीखने को विस्तार देना। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, सीखने को विस्तार देने के लिए ही गृह कार्य दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राथमिक स्तर पर बच्चों की घर की भाषा को अपनी कक्षा में स्थान देना जरूरी है, क्योंकि घर की भाषा बच्चे ने अभी पूर्णतः नहीं सीखी है, मानक स्वरूप लिए होती है, बच्चे की भाषाई पूंजी है, सरल होती है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, बच्चे की भाषाई पूंजी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सभी भाषाई कुशलताएं एक दूसरे से संबद्ध है, एक दूसरे से बढ़कर है, एक दूसरे से अलग है, एक दूसरे को प्रभावित नहीं करती। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, इसमें एक दूसरे से संबंध है। बहुभाषिक कक्षा में मातृभाषा प्रयोग को अधिक महत्व नहीं दिया जाना चाहिए, अनदेखा कर दिया जाना चाहिए, अस्वीकार किया जाना चाहिए या फिर स्वीकार किया जाना चाहिए। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, स्वीकार किया जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदी है राष्ट्रभाषा, राजभाषा, सह राष्ट्रभाषा है या फिर मीडिया की एकमात्र भाषा है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, राजभाषा है। त्रिभाषा फार्मूला भारत की डैश की चुनौतियों और डैश को संबोधित करने का एक प्रयास है। ऑप्शन ए भाषा स्थिति और संस्कृति, ऑप्शन बी भाषा स्थिति और अवसरों, संस्कृति समाधानों और ऑप्शन डी समस्याओं या अवसरों। तो ऑप्शन ए भाषा स्थिति और संस्कृति।
व्याकरण शिक्षण की कौन सी विधि अपेक्षाकृत प्रभावी है? सूत्र विधि, पाठ्य पुस्तक विधि, आगमन विधि या फिर निगमन विधि। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, आगमन विधि। भाषा के विभिन्न कौशलों को डैश रूप में पढ़ाने की अनुशंसा की जाती है, उच्च, निम्न, क्रमिक या एकीकृत। तो एकीकृत रूप में पढ़ाने की अनुशंसा की जाती है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चे भाषा तब बेहतर तरीके से सीखते हैं जब सरल साहित्य का चयन हो, परीक्षाओं का आयोजन हो, अनेक पाठ्य पुस्तकें हो, भाषा का समृद्ध परिवेश हो। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, भाषा का समृद्ध परिवेश हो। बच्चे अपनी मातृभाषा का प्रयोग करते हुए हिंदी भाषा की कक्षा में अपनी बात कहते हैं, यह बात स्वाभाविक है, निंदनीय है, विचारणीय है या अनुचित है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, स्वाभाविक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी विषय को सीखने का मतलब है उसकी डैश और को सीखना, शब्दावली या विषय, अवधारणाओं विषय वस्तु, विषय वस्तु उपयोगी या अवधारणाओं और शब्दावली। तो इसमें ऑप्शन बी सही हो जाएगा, अवधारणाओं और विषय वस्तु। अगर आपको ये क्वेश्चन अच्छे लगे हों तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.